नमस्कार, जयतु Bharat GST and Other Laws discussion and analysis के आज के अंक में आपका स्वागत है।
Central Board of Indirect Taxes and Customs ने इंस्ट्रक्शन नंबर 10 ऑफ 2021 दिनांक 13 मई 2021 के द्वारा रिफंड एंड Drawback डिस्पोजल के लिए Special Drive चलाने की घोषणा की है। उसी के बारे में आज के अंक में जानकारी दे रहे हैं। कोविड 19 महामारी को ध्यान में रखते हुए और उसके अलावा भी CBIC ने ट्रेड फैसिलिटेशन के लिए कई कदम उठाए हैं, जिनमें 24/7 Customs को कार्यरत रखना, सिंगल विंडो हेल्प डेस्क चालू करना, सभी पोर्ट पर, सभी स्थानों पर नोडल ऑफिसर्स की नियुक्ति करना, बॉन्ड के बदले में अंडरटेकिंग देना, Customs ड्यूटी और आईजीएसटी में से कोविड 19 से रिलेटेड वस्तुओं को एग्जम्पशन देना और कोविड 19 रिलेटेड वस्तुओं के आयात पर जल्द से जल्द क्लियरेंस करवाना, ये सब शामिल है। इनमें से कई विषयों पर मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूँ। लास्ट ईयर भी कोविड 19 महामारी को देखते हुए Special Refund और ड्यूटी Drawback के क्लेम्स के डिस्पोजल के लिए ड्राइव चलाया गया था। इन्हीं ट्रेड फैसिलिटेशन मेजर की श्रृंखला में बोर्ड ने यह डिसाइड किया है कि जो व्यापारी वर्ग है, निर्यातक हैं और खास करके उनमें भी जो एमएसएमई सेक्टर है, उन्हें लिक्विडिटी की दिक्कत कम हो, इसके लिए जितने भी पेंडिंग रिफंड और ड्यूटी Drawback क्लेम्स हैं उनको जल्द से जल्द निपटारा किया जाए। इसके लिए यह दिशा निर्देश दिए गए हैं कि दिनांक 15 मई 2021 से 31 मई 2021 के बीच में Special Refund and Drawback Disposal Drive चलाया जाए। इसमें यह उम्मीद बोर्ड ने जताई है कि जितने भी रिफंड और Drawback के क्लेम 14 मई तक पेंडिंग हैं, वे सारे के सारे 31 मई तक डिस्पोजल हो जाने चाहिए। जिन किन्हीं भी निर्यातक के रिफंड क्लेम या ड्यूटी Drawback के क्लेम्स Customs Department में पेंडिंग हैं, वे थोड़ा सा फॉलो अप कर लें। यदि कोई डॉक्यूमेंट्स देना बाकी है, कोई कमी रह गई है, तो उसे भी पूरा करके अभी यह जो Refund and Drawback Disposal Drive चल रही है उसका लाभ लें, ताकि जो भी मनी गवर्नमेंट से ड्यू है लेने की, वह जल्द से जल्द आपके अकाउंट में आ सके।
CBIC ने Customs अधिकारियों को भी यह निर्देश दिए हैं कि जल्द से जल्द रिफंड और Drawback का निपटान करना है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि जो भी लीगल प्रोविजंस, नोटिफिकेशन, सर्कुलर्स या इंस्ट्रक्शन है उनका ध्यान नहीं देना है। उन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए, उन सभी दिशा निर्देशों का पालन करते हुए ही रिफंड देना है, लेकिन फिर भी उसमें जितनी जल्द से जल्द हो सके उतना जल्दी रिफंड और Drawback के क्लेम्स को डिस्पोज करना है। जो भी कम्युनिकेशन करना हो वो यथासंभव ईमेल के द्वारा ही किया जाए, ताकि कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान आपसी संपर्क में आने से बचा जा सके। जो भी पहले डेफिशिएंसी मेमो इश्यू किए हैं उनको भी फिर से एक बार रिव्यू कर लिया जाए और जहां पर मामूली कोई डेफिशिएंसी हो कि जिसके बिना भी रिफंड या Drawback दिया जा सकता हो तो उस केस में भी रिफंड दे सकें, इस प्रकार का भी यह दिशा निर्देश दिया है।
आज के अंक में बस इतना ही। धन्यवाद। Please like, share and subscribe. आपको और किसी GST रिलेटेड विषय पर जानकारी चाहिए विशेषतः तो कमेंट्स में लिख सकते हैं। जय हिंद।